हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग स्टोरी बताने जा रहा हूं और इस स्टोरी का शीर्षक है अ वाइज क्रैब, यानी कि एक चालाक केकड़ा। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है और इस स्टोरी के माध्यम से आप बहुत सारे English वर्ड सीखेंगे, ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर को समझेंगे। तो मैं आप लोगों को एक एक चीज़ बताऊंगा, इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। Once upon a time there lived a stork by the side of a pond. एक बार की बात है, यानी कि once upon a time there lived a stork by the side of a pond. एक तालाब के किनारे या तालाब के समीप, नज़दीक में या बगल में Stork रहता था। तो जैसे एक राजा रहता था, there lived a king, तो उसी प्रकार there lived a stork. There were plenty of fish in it and the stork had enough to eat. और इन it यानी कि इसमें या उस तालाब में बहुत सारी मछलियां थी। And the stork had enough to eat, और Stork के पास पर्याप्त था खाने के लिए, यानी कि मछलियां। और यहाँ पर प्लेंटी मीन्स होता है बहुत ज़्यादा, और फिश का प्लूरल फॉर्म फिश ही होता है, फिशेस नहीं होता है। ईयर्स पास्ट, साल बीतता गया। The stork grew old and weak, और Stork यानी कि सारस बूढ़ा हो गया और कमज़ोर हो गया। तो यहाँ पर क्या है, ग्रू यानी कि ग्रो से बनता है, तो ग्रो ओल्ड का मतलब बूढ़ा हो जाना। He found it difficult to catch all the fish he wanted, और अब उसे कठिन लगने लगा। He found it difficult to catch all the fish he wanted, यानी वह जो मछलियां पकड़ना चाहता था अब वह काम उसके लिए डिफिकल्ट हो गया, क्योंकि अब वह बूढ़ा हो गया। At times he had to go without food. At times यानी कभी-कभी उसे बिना भोजन के ही जाना होता था या जाना पड़ता था। तो जैसे मुझे जाना पड़ता था, I had to go, तो यहाँ पर क्या है, he had to go without food. He feared he would soon die of starvation, और वह डरने लगा कि वह जल्द ही भूखमरी से मर जाएगा। डाई ऑफ स्टारवेशन, तो यहाँ पर स्टारवेशन का मतलब क्या होता है, भूखमरी। और यहाँ पर देखिए फियर्ड है, यानी उसे डर लगने लगा, उसके मन में डर पैदा हो गया। He would soon die, तो यहाँ पर वुड का यूज क्यों हुआ है, क्योंकि यहाँ पर फियर्ड है, इधर पास्ट है तो इधर भी पास्ट फॉर्म होगा। The stork thought of a plan, Stork ने एक योजना बनाई या एक योजना के बारे में, प्लान के बारे में सोचा। थॉट अबाउट यहाँ पर नहीं है, थॉट ऑफ, तो ये यूज आप ध्यान रखेंगे। He stood by the side of the pond, वह तालाब के किनारे खड़ा हो गया। लुकिंग सैड, बहुत उदास दिख रहा था। He did not even try to catch the fish which went passing him, यहाँ तक कि वह मछली को पकड़ने की कोशिश भी नहीं किया और जो उसके पास से गुजर रहा था। तो इवन का यूज़ कब होता है? जब हम किसी चीज़ की तुलना करते हैं, सिचुएशन की तुलना करते हैं, यानी हिंदी में आप समझे तो यहाँ तक कि के अर्थ में इवन का यूज होता है। यहाँ तक कि वो मछली भी नहीं पकड़ रहा था। The fish, frogs and crabs in the pond noticed how sad the stork looked and wondered what had happened to him. और तालाब में जो मछलियाँ थी, फ्रोग्स था, मेढक था और क्रैब्स था, केकड़ा था, उसने नोटिस किया how sad the stork looked, कि Stork इतना उदास क्यों दिखा, एंड वंडर्ड, और आश्चर्य हुआ, what had happened to him, और उसे क्या हुआ। A big crab went up to him and asked, एक बड़ा केकड़ा उसके पास गया और उससे पूछा, why are you so sad, तुम इतना उदास क्यों हो? Why are you not having food, तुम भोजन क्यों नहीं कर रहे हो? The stork replied, I have spent all my life by the side of this pond, मैंने इस तालाब के किनारे अपनी पूरी जीवन बिता दी। I have always been happy, मैं हमेशा खुश रहा हूँ। Now things are going to change, अब चीज़ें बदलने जा रही है। All the fish in the pond will soon die and I shall be left without food. इस पॉन्ड में सभी मछलियाँ मर जाएंगी और मुझे बिना भोजन के ही रहना पड़ेगा। All the fish in the pond will soon die and I shall be left without food. Why uncle, asked the crab. Crab ने पूछा, क्यों uncle? Because I heard people say that they will soon fill this pond with soil and grow crops over it. क्योंकि मैंने सुना है लोगों को कहते हुए, I heard people say that. तो एक चीज़ आप नोटिस करेंगे कि I heard people say that है, I heard to से नहीं है। जैसे दो वर्ब रहता है तो बीच में टू लगता है, तो यहाँ पर टू यूज नहीं हुआ है और बहुत सारे वर्ब में नहीं किया जाता है। जैसे हेल्प के साथ भी कभी-कभी नहीं होता है, I help go जैसे जाने में मदद किया, इस तरह शॉर्ट में भी यूज होता है। तो उसी प्रकार यहाँ पर है I heard people से, यानी मैंने लोगों को कहते हुए सुना है। They will soon fill this pond with soil, वे लोग इस तालाब को मिट्टी से भर देंगे। And grow crops over it, और उसके ऊपर फसल उगाएंगे। Then there will not be any fish left alive, उसके बाद कोई भी मछली जिंदा या जीवित नहीं बचेगा।
The fish, crabs, frogs in the pond heard what the stork said. मछलियाँ, केकड़े और मेढक ने उनकी बातों को सुना। उसने जो कहा, अ फिश सेड, एक मछली ने कहा, uncle you have given us bad news, आपने तो हम लोगों को बैड न्यूज़ दिया है। बट you are wise, लेकिन आप तो चालाक हैं। Please tell us how can we avert this danger, आप मुझे बताइए कि हम लोग कैसे इस डेंजर को, इस खतरा को टाल सकते हैं। तो यहाँ पर एवर्ट मीन्स क्या होता है? टाल देना। The stork said, stork ने कहा, I am only a bird, मैं तो एक पक्षी हूँ। Even so I may be able to help you in a small way, फिर भी मैं तुम लोगों को एक छोटे से वे में हेल्प कर सकता हूँ। उसने कहा कि I am only a bird, मैं तो एक चिड़िया हूँ, पक्षी हूँ। Even so I may be able to help you in a small way, मैं आप लोगों की थोड़ी बहुत मदद कर सकता हूँ। There is a bigger and deeper pond some distance away, some distance away यानी कि कुछ दूरी पर एक बड़ा और गहरा पोंड है, तालाब है। It can not be filled up so easily, और यह बहुत आसानी से नहीं भर पाएगा। If you want, यदि तुम चाहो, I can take you all there, मैं तुम लोगों को वहाँ पर लेकर जा सकता हूँ। I can take you all there. You are our only friend uncle, said the fish. Fish ने कहा कि आप ही मेरे दोस्त हो uncle. You can save us, आप हम लोगों को बचा सकते हो। Please take us to that pond, हम लोगों को उस पोंड के पास लेकर चलिए। It is difficult said the stork, but shall do my best. उसने कहा कि यह कठिन है, लेकिन मैं अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा, अपना बेस्ट दूंगा। I shall do my best. Take me first, take me first, said all the creatures. सभी प्राणियों ने, क्रीचर्स ने कहा पहले मुझे लेकर चलिए, पहले मुझे लेकर चलिए। At this the stork said, इस पर Stork ने कहा, I can carry only a few at a time, मैं सिर्फ कुछ ही को एक साथ लेकर जा सकता हूँ। I can carry only a few at a time, यानी कैरी मीन्स ढोना, एक तरह से लेकर जाना। But I shall try to make as many trip as possible, और जितना ट्रिप संभव हो सकेगा मैं तुम लोगों को लेकर जाऊंगा, यानी trip wise. You must know that I am old now and I would need a little rest after every trip. जैसा कि तुम लोगों को पता होगा, you must know that यानी ज़रूर पता होगा, I am old now, अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, and I would need a little rest after every trip, और प्रत्येक ट्रिप के बाद मुझे आराम की ज़रूरत होगी। Soon the stork set out on his first trip. He took a few fish in his beak and flew away.
और जल्द ही उसने अपना ट्रिप शुरू किया, set out on his first trip, यानी अपनी यात्रा शुरू की। He took a few fish in his beak, अपनी चोंच में कुछ मछलियों को दबाया, एंड फ्लू अवे, और उड़ गया। He did not however take them to another pond as he had promised. जैसा उसने वादा किया था दूसरे तालाब में ले जाने के लिए, तो उसने ऐसा नहीं किया। But carried them to a big rock and he ate them up. और उसने उन लोगों को एक बड़े चट्टान पर लेकर गया और वहाँ पर उसे खा लिया, यानी खाकर समाप्त, ईट अप, ईट अप मतलब खाकर समाप्त कर देना। Then he return to the pond, और फिर वह तालाब के पास लौटा। He took a few more fish, उसने कुछ और मछलियाँ ली। Only to fly with them to the rock and make a meal of them, और सिर्फ उन लोगों को चट्टान पर ले गया और उसे अपना भोजन बना लिया। Make a meal of them. Having had enough food for the time being, for the time being यानी कुछ समय के लिए फिलहाल तो उसे बहुत सारा भोजन मिल गया। Having had enough food for the time being he rested for a while, कुछ समय उसने आराम किया, फॉर अ व्हाइल कुछ समय के लिए। When he felt hungry again, जब उसे फिर भूख लगी, he went back to the pond, वह फिर वापस तालाब में गया, to pick up some more fish, कुछ और मछलियाँ लेने के लिए। He came to the pond as often as he felt hungry, जब भी उसे भूख लगती वह तालाब के पास पहुँच जाता था। Still left in the pond was the big crab, और अभी भी उस तालाब में एक बड़ा केकड़ा बचा हुआ था। He felt he should also leave the place and save himself, उसने भी सोचा कि उसे भी इस जगह को छोड़ देना चाहिए और खुद को बचाना चाहिए। So he said to the stork, इसलिए उसने Stork से कहा, अंकल सेव मी ऑल्सो, मुझे भी बचाइए। The stork was getting tired of eating fish, और मछली खा खा कर Stork अब थक चुका था। And he thought he might try a crab for a change, और उसने सोचा कि अब उसे ज़रूर एक केकड़े को खाना चाहिए, ट्राई करना चाहिए, फॉर अ चेंज, एक बदलाव के लिए। Of course my young friend said the stork, Stork ने कहा बिल्कुल ज़रूर, बेशक। Of course my young friend, मेरे युवा दोस्त, I am here to help you, मैं यहाँ हूँ तुम्हारी मदद करने के लिए। Come I shall take you to the big pond, आओ मैं तुम्हें बड़ी तालाब के पास लेकर चलता हूँ।
The crab was happy when the stork picked him up and flew away. और क्रैब बहुत खुश था जब उसने उसे उठाया और उसको लेकर उड़ गया। आफ्टर अ व्हाइल, कुछ समय बाद, The crab looked down, crab ने नीचे देखा। He wanted to see the pond he was going to live in. और उसने उस तालाब को देखना चाहा जिस तालाब में वह रहने जा रहा था। But he could not see any water anywhere. और उसे कोई भी पानी कहीं भी दिखाई नहीं दिया। Soon the stork was flying down. और जल्द ही Stork नीचे की तरफ उड़ रहा था। Uncle, where is the big pond you are taking me to? बोला अंकल वो बड़ी तालाब कहाँ है जहाँ पर आप मुझे ले जा रहे हो? हा हा हा, laughed the stork. Stork हंसा। Don't you see the huge rock down there? तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है वहाँ एक बहुत बड़ा चट्टान? That is the place I am taking you to. यही जगह है जहाँ मैं तुम्हें लेकर जा रहा हूँ। That is the place I took all the fish to. और यही वह जगह है जहाँ मैंने दूसरे सभी फिश को लेकर गया। The crab could now see the rock clearly. अब जो है क्रैब उस रॉक को क्लियरली देख सकता था। There were heaps of fish bones on the rock. और उस रॉक पर, चट्टान पर हिप्स ऑफ फिश बोन्स था, यानी मछलियों की एक तरह से कांटे वगैरह का जमावड़ा वहाँ पर था। He knew the stork would land on the rock, kill him and eat him up. वह जानता था कि Stork उसे वहाँ पर यानी कि रॉक पर लेकर जाएगा या रॉक पर उतरेगा, लैंड करेगा, किल हिम उसे मार देगा, एंड ईट हिम अप और उसे खा लेगा। As he had done with all the fish, जैसा कि उसने सभी फिश के साथ किया था। The crab thought hard. Crab ने बहुत जोर लगाकर सोचा। Suddenly he dug his sharp claws into the stork's neck. और अचानक उसने अपने शार्प क्लॉज को यानी अपने पंजे को Stork के गर्दन पर जकड़ा, जोर से दबाया। The stork struggled. अब जो है Stork स्ट्रगल्ड करने लगा। फ्लैप्ड हिज विंग्स, अपने डैने को फड़फड़ाया। And tried his best to get rid of the crab. और क्रैब से बचने के लिए बहुत प्रयास किया। The latter was pressing the bird's neck with all his strength. और लेटर मतलब बाद वाला, यानी कि क्रैब जो है अपनी पूरी ताकत के साथ विथ ऑल हिज स्ट्रेंथ पंजे को, क्लॉज को प्रेस किया, दबाया, यानी वह दबा रहा था।
After the stork was killed, और जब Stork मारा गया, The Crab returned, Crab वापस आ गया। His friends were surprised to see him back, और उसके दोस्त उसे वापस देखकर सरप्राइज्ड थे। Why brother, they asked, उन लोगों ने पूछा क्यों भाई। Why have you come back, तुम वापस क्यों आ गए हो। What happened to Uncle Stork, और अंकल Stork के साथ क्या हुआ। Here he is, said the Crab, Crab ने कहा ये रहा। Only his head, उसका सिर्फ सिर। He then told them how the stork had been cheating them and how he had put an end to him. उसने कहा कि कैसे Stork चीटिंग कर रहा था उन लोगों के साथ और कैसे उसने उसके जीवन को ख़त्म किया। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि यह स्टोरी आप लोगों को अच्छा लगा होगा और कुछ वर्ड सीखने को मिले होंगे, कुछ आप लोगों को स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। और इसी तरह के वीडियोज के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को ज़रूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.